नमस्कार दोस्तों, library science education में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट एक लाइब्रेरियन की वैकेंसी आई है, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी लेंगे। तो इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा देखें और अधिक से अधिक उन लोगों तक शेयर कर दें जो लाइब्रेरियन यानी B L I S course complete कर चुके हैं और लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और दोस्तों दूसरी बात, ये जो वैकेंसी है वो स्पेशल लाइब्रेरी की वैकेंसी है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग कंप्लीट चर्चा करेंगे। और दोस्तों मैं उन स्टूडेंट को ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ जिन लोगों का एग्ज़ाम दिसंबर में है, तो मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अधिक से अधिक अभी इग्नू को मेल करें कि आपका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, क्योंकि दोस्तों अभी पैटर्न को लेकर कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है, तो जिसके कारण मैं क्लास ले नहीं पा रहा हूँ। लेकिन मैं एक दो दिन के अंदर दिसंबर सेशन के कैंडिडेट के लिए क्लास स्टार्ट कर दूँगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके पहले देख लेते हैं कि ये लाइब्रेरियन की जो वैकेंसी आई है इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगे गए हैं, एक्सपीरियंस क्या है, फ़ी कितने होंगे, एग्ज़ाम किस बेसिस पे होगा, तो कंप्लीट जानकारी लेंगे। और दोस्तों इस इसमें देखिए बहुत सारे वैकेंसी आई हुई हैं, ठीक है। और ये वैकेंसी देखिए A A I I A M A I I M S, ठीक है, एम्स, ठीक है। तो दोस्तों एम्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, तो एम्स की वैकेंसी है। तो दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि बी लाइब्रेरियन में क्या क्या यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं, क्या एक्सपीरियंस मांगी गई है, तो इसके बारे में कंप्लीट जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। और दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक उन लोगों तक शेयर कर दें जो लाइब्रेरियन की पढ़ाई कर चुके हैं, ठीक है। और अगर आप आपके इस बार यानी जुलाई सेशन के कैंडिडेट के कुछ ऐसे कैंडिडेट थे जिनका एक दो पेपर में उनका एक दो पेपर के कारण B L I S complete नहीं हो, हो पाया था, लेकिन इस बार वो अगर क्वालिफाई कर चुके हैं, B L I S complete हो चुका है, तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों मैं आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इससे क्या होगा कि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी, ठीक है। और दोस्तों इस चैनल में आपको ना ही सिर्फ लाइब्रेरियन की क्लास करवाई जाएगी, बल्कि लाइब्रेरियन संबंधित जितने भी वैकेंसीज आएंगे उसकी तैयारी भी करवाई जाएगी, वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन भी दी जाएगी, ठीक है। अभी इसी वीडियो के अंदर हम लोग दो तीन ऑर्गेनाइजेशन की वैकेंसी के बारे में जानकारी लेंगे, ठीक है। तो कंप्लीट इस वीडियो को आप पूरा देखें। चलिए देखते हैं। देखिए लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड यानी लेवल सिक्स इन पे मैट्रिक्स। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या मांगा गया, फर्स्ट में देखिए बीएससी डिग्री और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी। कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि इसमें अगर आपको अप्लाई करना है तो आपके आपके पास बी एल I S की डिग्री के साथ साथ बी एस सी होनी चाहिए, ठीक है। ये ध्यान देंगे, अगर आपके बी एस सी नहीं है तो आप इस फॉर्म के लिए सॉरी इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। सेकंड में देखिए क्या है, बैचलर डिग्री और equivalent in library science from recognise university और इंस्टीट्यूट, ठीक है।
अब इसमें वैकेंसी देखिए एज की बात करें तो एज एज इसमें थर्टी ईयर मांगा गया मैक्सिमम। और वैकेंसी की बात करें तो यूआर यानी जनरल के लिए दो वैकेंसी है और ओबीसी के लिए एक है, ठीक है। एग्जाम का मोड इसमें सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपको इसमें किसी भी प्रकार की कन्फ्यूजन होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। और इस PDF, जो ये जो आप PDF अभी देख रहे हैं स्क्रीन में, इस PDF को मैं अपने टेलीग्राम चैनल में सेंड कर दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारे वैकेंसीज आए हैं आए हुए हैं, अलग अलग पोस्ट के हैं। तो अगर आप चाहें तो उसे भी अप्लाई कर सकते हैं। और मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, ठीक है। वहाँ से भी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट PDF या इन्फॉर्मेशन होता है मैं वहाँ पे टाइम टू टाइम प्रोवाइड करता रहता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस की बात किया जाए तो इसमें टू इयर्स की एक्सपीरियंस मांगी गई है और typing speed thirty word per minute in English और twenty five word per minute in Hindi, ठीक है। जैसा कि जनरल कंपटीशन एग्जाम में मांग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मांगा जाता है, कॉम्पिटिटिव में तो में तो थर्टी फाइव वर्ड मांगे जाते हैं इंग्लिश में, लेकिन यहाँ पे थर्टी मांगे गई, ठीक है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को अप्लाई कर दें। चलिए अब हम लोग देखेंगे इसकी फ़ी क्या है, क्वेश्चन का लेवल क्या होगा, ये सब सब जानकारी लेते हैं। दोस्तों इसे आप देख सकते हैं सेकेंड नंबर पॉइंट में आप देखेंगे कि इसे ए आई I am S यानी एम्स की वेबसाइट में ऑनलाइन आपको twenty one October two thousand twenty से nineteen November two thousand twenty up to five P M तक आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों एग्जामिनेशन फ़ी की बात कर लेते हैं। तो देखिए एग्जामिनेशन फ़ी में जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए पंद्रह सौ रुपये यानी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ फ़ी है। और दोस्तों S T S C E W S candidate के लिए बारह सौ रुपये फ़ी है, ठीक है। और जितने भी डिसेबल पर्सन हैं उनके लिए एग्जाम्प्टेड यानी उनके लिए कोई फ़ीस नहीं लगेगी, ठीक है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे फ़ी काफ़ी अधिक रखा गया है, ठीक है। तो आप बिल्कुल अगर आप एलिजिबल हैं, आप पहले सोच समझ लें अच्छी तरह से कि ये फॉर्म आपको भरना चाहिए या नहीं भरने चाहिए। मैं इसका PDF टेलीग्राम चैनल में सेंड कर दे रहा हूँ, आप पहले कंप्लीट डिटेल इसे पढ़ाई कर लें। पढ़ाई करने के बाद ही आप कुछ डिसीजन लेंगे कि ये भरना है या नहीं भरना है, ठीक है। लेकिन अगर आपका B L I S complete है और साथ में बी एस सी कंप्लीट कर चुके हैं तो मुझे लगता है ये फॉर्म आपको भर देनी चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी जॉब है जो कि स्पेशल लाइब्रेरी की है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। देखिए एज का जो कट ऑफ होगा वो नाइनटीन नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी से हो गया होगा। अब दोस्तों जितने भी गवर्नमेंट रूल में छूट मिलते हैं एज में, देखिए यहाँ पे आप स्क्रीन में क्लिक करके देख सकते हैं। अब दोस्तों इसमें तो ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट बताने के लिए नहीं रह गया, बाकी बात जितने भी PDF में इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो इसे एक बार आप ज़रूर देख लेंगे, ठीक है। अब चलिए एक दूसरा लाइब्रेरी के बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं।
दोस्तों, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको ये पता नहीं होती कि यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी की वैकेंसी कैसे आती है, कहाँ पे चेक करना होता है और उसकी क्वालिफ़िकेशन क्या मांगी जाती है, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग देख लेते हैं। देखिए, एक अभी वैकेंसी आई हुई है बैंगलोर यूनिवर्सिटी की, जिसमें असिस्टेंट लाइब्रेरियन की सेवन पोस्ट है, ठीक है। तो चलिए इसमें क्वालिफिकेशन देख लीजिए। देखिए, क्वालिफिकेशन में आपको master degree in library information science मांगा गया है, मतलब एम एल I S मांगा गया है, जिसमें आप फिफ्टी पर फाइव परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए। सेकंड में देखिए क्या नेट क्वालिफाई मांगा गया है और थर्ड में क्या है, पीएचडी की डिग्री आपको होनी चाहिए। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगर आप यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में जाना चाहते हैं तो आपको पीएचडी की करना आवश्यक होता है, ठीक है। अब इसकी सैलरी की बात करें तो देखिए इसमें एम एल I S के बाद थर्टी टू थाउजेंड सैलरी होगी और अगर आप पीएचडी और नेट या सेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड यानी छत्तीस हज़ार रुपये की सैलरी होगी, ठीक है। तो इसका मैं कंप्लीट PDF आपको टेलीग्राम चैनल में सेंड कर दे रहा हूँ। और दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वैकेंसी होगी प्लस क्लास होंगे सभी की जानकारी आपको मिल जाएगी। और दोस्तों बहुत जल्द मैं जनवरी सेशन और इस बार जो जुलाई में एडमिशन लिए हैं यानी ट्वेंटी वन में लिए हैं, उन कैंडिडेट के लिए मैं बहुत जल्द क्लास लाने वाला हूं और क्लास काफ़ी बेहतर तरीके से करवाए जाएंगे। और दोस्तों मैं अब ये प्लान कर रहा हूँ कि मैं क्लास जो भी लूँगा वह हिंदी और इंग्लिश दोनों में लूँगा लूँगा, ठीक है। क्योंकि मैं इस पर वोटिंग भी आप लोगों से करवाया था, मैं देखा एवरेज सभी में लगभग हिंदी इंग्लिश लगभग सेम ही आ रहे हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्लास करवाना चाहिए, ठीक है। और दोस्तों एक मैं एक और PDF सेंड कर दूंगा जिसमें नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एक लाइब्रेरियन की वैकेंसी आई हुई है। तो अभी तो मैं मेरे पास वो PDF तुरंत अवेलेबल नहीं है, जिसके लिए मैं वीडियो में नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन मैं PDF में सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो उस पीडीएफ PDF को आप ज़रूर डाउनलोड कर लेंगे। देखिए उसमें क्वालिफिकेशन मैं बता देता हूँ कि उसमें क्वालिफिकेशन एम एल I S मांगा गया, ठीक है। और अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्याएं होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो, तो भी ज़रूर बता सकते हैं। और दोस्तों बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं क्लास को लेकर, तो बस मैं क्लास एक दो दिन के अंदर स्टार्ट करने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।